नमस्ते, सत श्री अकाल सबको। This is Sahil Gohri और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप लोग यार कैसे प्रिपेयर कर सकते हो, चाहे यार वो कोई भी एग्जाम हो और मेनली manipal entrance test या फिर आपका वीआईटी, बिटसैट, केआईटी का हो गया, एसआरएम हो गया, तो इन सभी एग्जाम्स को आप कैसे प्रिपेयर कर सकते हो। मेनली टारगेट होगा वैसे हमारा manipal entrance test को, तो इसके अंदर हम काफी सारी चीजों के ऊपर बात करने वाले हैं। सबसे पहले आपका सिलेबस क्या रहता है, Important Chapters क्या रहते हैं, क्या लेवल ऑफ क्वेश्चन रहता है, कहां से आप लोग प्रिपेयर कर सकते हो, कौन कौन से यार आप लोगों को बुक्स वगैरह फॉलो करनी चाहिए, तो ये सारी चीजों के बारे में हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। और यार जल्दी से जल्दी कोशिश करूंगा सारे पॉइंट्स को कवर करने की 8-9 मिनट की वीडियो के अंदर अंदर। तो यार इस वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना ताकि आप लोग को सारे के सारे पॉइंट्स पता लग जाएं। तो यार इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जिन भी लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से जल्दी यार वो लाल कलर के बटन को दबा दो। बहुत ज्यादा क्लोज है हम 15,000 FAMILY के, आप लोगों से सिर्फ और सिर्फ सपोर्ट चाहिए और ऐसी मैं यार रेगुलर कंटेंट लाता रहूंगा आप लोगों के लिए। तो यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और दबा के शेयर कर देना सारे के सारे व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप्स वगैरह में। तो यार इस वीडियो को अब हम जल्दी से जल्दी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं सिलेबस के बारे में। अब सिलेबस वैसे तो यार आपके ऑलमोस्ट सारे एग्जाम का सेम ही रहता है, ऑलमोस्ट जेई जैसा इलेवन ट्वेल्थ आ रही होती है आपकी पूरी, बट थोड़ा बहुत वेटेज आपको कम देखने को मिलता है इन एग्जाम्स में इलेवेंथ का। तो यार आपको ट्वेल्थ पे ज्यादा फोकस डालना है। ऑलमोस्ट मैं बोलूंगा 70-30, 60-40 का परसेंटेज आप लोग को देखने को मिलेगा। आपका 60% ट्वेल्थ का आ रहा होगा या फिर 40% आ रहा होगा आपका इलेवन का, या फिर 70% ट्वेल्थ का और 30% इलेवेंथ का आ रहा होगा। तो इस चीज पे आपको ध्यान देना पड़ेगा थोड़ा बहुत कि यार हमारा जो मेन फोकस है वो थोड़ा बहुत ट्वेल्थ पे रहे। इसके बाद सेकंड चीज जो इंपॉर्टेंट आती है वो होता है लेवल ऑफ क्वेश्चन, कि यार क्या लेवल ऑफ क्वेश्चन रहने वाला है। तो यार मोस्टली अगर मैं बोलूं वीआईटी वगैरह का तो जेईई मेन से आधा अगर आप लगा लो, आधा लेवल ऑफ क्वेश्चन रहता है। अगर जेईई मेंस को 10 कंसीडर करते हैं तो ऑलमोस्ट 4-5 लेवल टाइप के आपको क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलेंगे बाकी एग्जाम में। लेकिन अगर मैं बिटसैट या फिर manipal entrance test की बात करता हूं तो पर्टिकुलरली यार वहां पर आपको 7 टू 8 लेवल के क्वेश्चन मिलेंगे। मतलब जो बिटसैट का लेवल रहता है ना वो ऑलमोस्ट आपका एमईटी रहेगा, माइट भी यार मणिपाल का थोड़ा बहुत ज्यादा भी हो सकता है, क्योंकि यार manipal entrance test में नंबर ऑफ क्वेश्चन काफी ज्यादा कम होते हैं। तो इसलिए यार थोड़ा बहुत आपको फर्क देखने को मिल सकता है बिटसैट और manipal entrance test के अंदर भी। तो ये हो गया आपका लेवल ऑफ क्वेश्चन के बारे में। अब आ जाते हैं सेकंड चीज, that is preparation. कि यार प्रिपरेशन कैसे करनी है, हमको जेई के क्वेश्चन लगाने पड़ेंगे या फिर हमको यार बस जेई की प्रैक्टिस करनी है, कौन सी बुक्स वगैरह फॉलो करनी है। तो यार प्रिपरेशन की अगर मैं बात करूं, जितने भी लोग स्टूडेंट्स वगैरह जेई की प्रिपरेशन कर ले हैं उनके लिए यार बिल्कुल बेसिक चीज है, उनको एज सच यार पर्टिकुलरली कुछ एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं है। अगर आप कहीं से कोचिंग वगैरह ले रहे हो, जेई का मटेरियल वगैरह आपके पास पड़ा है तो वहीं से आप लोगों को पढ़ते रहना है। इसके अलावा यार आप लोग को और कोई पर्टिकुलर चीज नहीं करनी पड़ेगी। अगर यार जेई के लिए प्रिपेयर नहीं कर रहे हो तो डेफिनेटली यार यहाँ पे आप लोग को इंट्रोड्यूस करवाना चाहूंगा आज के स्पॉन्सर्स हमारे Unacademy से। तो यार ये लेके आए हैं मेगा कॉम्बैट, जो यार काफी अच्छा और यार बड़े लेवल पे आपका एक टेस्ट ऑर्गेनाइज करवाया जाता है, जिसके अंदर यार सारे स्टूडेंट्स पार्ट ले लेते हैं।
जिसके अंदर यार सारे स्टूडेंट्स पार्ट ले सकते हैं, चाहे यार वो 2022 के एस्पिरेंट हो, 2023 के या 2024 के। इस टेस्ट के अंदर आपके 21 क्वेश्चन होते हैं और आपको 60 मिनट्स का टाइम मिलता है। ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके टॉप एजुकेटर्स द्वारा बनाए जाते हैं। तो यार इसके अंदर अगर आप पार्ट लेते हो, टॉप रैंकर्स को 100% तक की स्कॉलरशिप मिल रही होगी। साथ के साथ यार काफी सारे लकी विनर्स को सरप्राइजेस और गिफ्ट वाउचर्स मिल रहे होंगे। तो डेफिनेटली यार इसको एनरोल करने के लिए मेरा कूपन कोड GOHRI10 यूज करना मत भूलना, जिसके थ्रू आप फ्री में एनरोल कर पाओगे इसके अंदर। तो यार लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, वहां से जाकर आप एनरोल कर सकते हो। इसके बाद यार अगर हम बात करें, आ जाती है हमारे Super30 की टेस्ट सीरीज, जो कि यार आपकी डेली ऑलमोस्ट हो रही होती है शाम को 6 बजे, जिसके अंदर 15 क्वेश्चन होते हैं, 30 मिनट का टाइम होता है। ये भी यार बेसिकली करवाई जा रही है आपकी जेईई 2022 के प्रिपरेशन के लिए। तो यार इसके अंदर भी बिल्कुल फ्री में एनरोल कर सकते हो अगर मेरा कूपन कोड यूज करोगे GOHRI10। इसके बाद यार बात करेंगे आईआईटी जेईई की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की टेस्ट सीरीज के बारे में, जो कि यार अगेन आपके लास्ट 10 ईयर के प्रैक्टिस करवाए जा रहे होंगे यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। पर्टिकुलरली यार आप लोग को अच्छे से रिवाइज करवाया जाएगा। साथ के साथ यार आप लोग को इसके अंदर एक रैंक प्रेडिक्टर मिल रहा होगा, जिसके थ्रू आप अपनी रैंक प्रेडिक्ट कर सकते हो अपने मार्क्स के बेसिस पे। साथ के साथ यार आपको हर एक क्वेश्चन के डिटेल्ड सॉल्यूशन वगैरह मिल रहे होंगे, जिसके थ्रू यार अगर आपको कहीं पे भी कोई भी क्वेश्चन सॉल्व वगैरह करने में डाउट आता है तो आपका वो भी क्लियर हो जाएगा। तो डेफिनेटली यार इसके अंदर भी एनरोल कर सकते हो, सारी चीजों के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और यार एक्स्ट्रा डिस्काउंट्स के लिए मेरा कूपन कोड GOHRI10 यूज करना मत भूलना। तो यार कल शाम 7 बजे मैं एक सेशन ले रहा हूँ Unacademy पे, जहां पे मैं आप लोगों के सारे के सारे डाउट्स ले रहा हूँ प्राइवेट कॉलेजेस के रिगार्डिंग, प्राइवेट एग्जाम्स वगैरह जितने भी आपके होते हैं, तो यार वो सारे डाउट्स लिए जाएंगे। तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कूपन कोड मेरा GOHRI10 है, उसके थ्रू आप फ्री में एनरोल कर सकते हो उस सेशन के लिए। तो यार लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके एनरोल कर सकते हो। तो यार वापस आ जाते हैं अपनी वीडियो के ऊपर। तो यार ये तो हो गया जितने भी स्टूडेंट्स जेईई वगैरह के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए सिंपल है, उनको एज सच यार अलग से कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन जितने बच्चे जेईई के लिए प्रिपेयर नहीं कर रहे हैं उनको कैसे प्रिपेयर करना है, कौन कौन सी बुक्स को रेफर करना है। तो यार अगर मैं यहाँ पे बोलूं जितना भी मेरे को एक्सपीरियंस है लास्ट ईयर की गाइडेंस के थ्रू और जितने भी मेरे को रिव्यूज वगैरह मिले स्टूडेंट्स के थ्रू, तो यार वहां से मैं आप लोग को बोलना चाहूंगा सबसे बेस्ट बुक रहने वाली है आपकी अरिहंत की जो आती है बिटसैट के लिए, उसको आप ले सकते हो। उसमें वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस बहुत ज्यादा मिल जाते हैं आपको, यार सारे के सारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स भी उसमें एक्सप्लेन किए गए होते हैं, तो आपकी एक प्रॉपर रिवीजन भी हो जाती है, वहां से आप लोग क्वेश्चंस वगैरह भी प्रैक्टिस कर सकते हो। और यार जो लेवल ऑफ क्वेश्चन होता है वो भी ऑलमोस्ट सेम रहता है, तो यार वहां से आपका जो एग्जाम टेम्परामेंट वगैरह है, लेवल ऑफ क्वेश्चंस वगैरह है, वो अच्छे से आपको पता लग जाते हैं, सॉल्विंग की क्या ट्रिक्स वगैरह हैं, कैसे आपको जल्दी जल्दी सॉल्व करना है, वो प्रैक्टिस सारी चीजें आप लोग कर सकते हो। तो इसलिए यार सबसे ज्यादा रिकमेंडेड और बेस्ट बुक वही रहने वाली है, उसको आप ले सकते हो अगर आप जेईई के लिए प्रिपेयर नहीं कर रहे हो, या फिर अगर आपके पास जेईई के रिगार्डिंग कोई भी चीजें वगैरह नहीं पड़ी हैं, कोई भी यार आपका कोचिंग का मटेरियल नहीं पड़ा है, तो उसको जाकर ले लो, सबसे बेस्ट बुक रहने वाली है। इसके बाद यार मेन चीज पे आ जाते हैं जो हमारा फोर्थ पॉइंट रहने वाला है, दैट इज इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कौन कौन से रहने वाले हैं, चाहे यार वो केमिस्ट्री हो, फिजिक्स हो, मैथ्स हो, इंग्लिश हो, सब कुछ आप लोगों को बता दूंगा। तो यार यहाँ पे अगर फिजिक्स की बात करूं आपको स्क्रीन पे भी दिख जाएंगे, वेव्स एंड साउंड हो गया, सेमीकंडक्टर।
हो गया, ऑप्टिक्स हो गया, वर्क पावर एनर्जी हो गया। इसके बाद आपका करंट इलेक्ट्रिसिटी हो गया, ईएमआई वगैरह हो गया, ACDC, magnetic effects of current और इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। ये आपके सारे मेन चैप्टर्स रहने वाले हैं फिजिक्स के बारे में। अगर मैथ्स की बात करो तो यहाँ पे कॉम्प्लेक्स नंबर, कॉनिक सेक्शन जिसके अंदर यार आपका स्ट्रेट लाइंस वगैरह सब कुछ आ जाएगा, पैराबोला वगैरह। इसके बाद ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन और इनवर्स ट्रिगो वगैरह हो गया, binomial theorem, application of derivatives, vector, differential equation, sequences and series, matrices, determinants हो गया, लिमिट, कॉन्टिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी और साथ के साथ यार डेफिनेट इंटीग्रेशन। इसके अलावा यार बिल्कुल आपके जो हलवा चैप्टर्स होते हैं जैसे कि मैथमेटिकल रीजनिंग, स्टैट्स और प्रोबेबिलिटी, उनको भी जरूर कर लेना। बाय चांस अगर एक आधा क्वेश्चन आ जाता है, वैसे चांसेस बहुत कम होते हैं, लेकिन अगर आ जाता है तो यार काफी इजी हो जाता है वहां पे सॉल्व करना, तो इनको भी जरूर एक बार देख लेना बेसिक कॉन्सेप्ट्स वगैरह। इसके बाद यार अगर हम केमिस्ट्री की बात करें तो इसके अंदर तो वैसे यार आपका एज सच तीन ही चीजें हैं, फिजिकल केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक। बट पर्टिकुलर कुछ चैप्टर्स की बात करें तो यहाँ पे यार redox reaction, periodic table, ionic equilibrium हो गया, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री होगी, बायोमोलिक्यूल पॉलीमर्स हो गया, एटॉमिक स्ट्रक्चर हो गया। इसके बाद chemical thermodynamics, coordinate compound, chemical bondings और केमिकल काइनेटिक्स। तो यार ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स रहने वाले हैं जो आप कंसीडर कर सकते हो केमिस्ट्री के अंदर। अब लास्ट यार जो काफी बच्चों को दिक्कत आती है, बिटसैट हो चाहे आपका manipal entrance exam हो या फिर कोई भी आपका एग्जाम हो, उसके अंदर यार इंग्लिश, इंग्लिश के लिए क्या हमें पर्टिकुलर प्रिपेयर करना है, तो इंग्लिश के यार सिर्फ आपके दो या तीन चीजें आपको करनी चाहिए, दैट इज एंटोनिम्स, सिनोनिम्स, यार कौन सा इसका अपोजिट है, कौन सा सेम मीनिंग वगैरह लाई करता है, तो वो आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। फॉर्मिंग द सेंटेंस आपको यार एक डिवाइड करके दे दिया जाएगा सेंटेंस को कुछ पार्ट्स में, तो आपको फॉर्म करना है वो प्रॉपर से एक सेंटेंस। और एक आता है यार आपको एरर को डिटेक्ट करना है, तो मोस्टली आपको यही टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। ये तीन टाइप की कैटेगरी के क्वेश्चन जरूर प्रैक्टिस कर लेना, ऑनलाइन आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। अगर आप पचास पचास क्वेश्चन भी कर लेते हो तो मोर देन इनफ है इसके लिए। तो यार ये था हमारा इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के बारे में। अब लास्ट चीज आती है मॉक टेस्ट, यार मॉक टेस्ट हमको कब करने चाहिए, कहां पे मिलेंगे। तो यार मॉक टेस्ट के रिगार्डिंग मैं बोलना चाहूंगा, अगर आप यार जेई वगैरह के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो उसके लिए फोकस करते रहो। जब भी आपका टेस्ट होता है, सपोज यार आपका चालीस दिन बाद टेस्ट है, तो दस दिन पहले आपको मॉक टेस्ट देने स्टार्ट कर देना है, और चार से पांच मॉक टेस्ट अगर आप देते हो तो यार आपका अच्छा एक एग्जाम टेम्परामेंट वगैरह बिल्ड हो जाएगा। और यार आपको सारे के सारे मॉक टेस्ट वगैरह ऑनलाइन काफी सारी जगहों पे मिल जाएंगे। अगर नहीं मिलते हैं तो यार Telegram Channel पे मैं हर एक पर्टिकुलर आपके एग्जाम के रिगार्डिंग मॉक टेस्ट वगैरह डाल दूंगा कुछ दिनों में, तो डेफिनेटली Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको जाकर ज्वाइन कर सकते हो। वहां पे आपको सारे के सारे इन्फो अपडेट्स वगैरह भी मिलते रहेंगे। तो यार इतना ही था इस वीडियो के अंदर। आई होप सारे एग्जाम्स के रिगार्डिंग आपके सारे इश्यूज वगैरह क्लियर हो गए होंगे। अगर यार आप लोगों ने यहां तक वीडियो देख ली है, डेफिनेटली लाइक का बटन दबा देना, काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है। कमेंट कर सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगर कोई भी डाउट होता है कोशिश करूंगा रिप्लाई देने की जल्दी से जल्दी। साथ के साथ नहीं तो यार मेरे को Instagram पे फॉलो कर सकते हो, वहां पे डीएम कर सकते हो, क्योंकि वहां थोड़ा ज्यादा एक्टिव रहता हूं, तो जल्दी आप लोगों को रिप्लाई वगैरह वहां पे मिल जाएगा। इसके अलावा यार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लेना, ऐसी के ऐसी यार आप लोग को अपडेटेड और रेगुलर कंटेंट मिलता रहेगा। तो डेफिनेटली यार सब्सक्राइब कर दो और दबा के यार शेयर कर दो सारे के सारे व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप्स वगैरह में, और साथ के साथ यार Telegram Channel भी ज्वाइन करना मत भूलना। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं ऐसी किसी बड़े नेक्स्ट वीडियो में। Tata, see you, bye bye.